कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। आज आपको उत्तराखण्ड परीक्षावाणी की क्लास, क्योंकि बहुत लंबे समय से आई नहीं थी आपके लिए, और कल भी आपकी संभवतः यही क्लास आएगी। मंडे को अधिकांश बच्चों का पेपर है तो उस दिन ऑफ, संडे को अधिकांश बच्चों का पेपर है तो उस दिन आप लोगों का ऑफ रहेगा, और मंडे से हम लोग प्रॉपर पुराने रूटीन पे आएंगे और मेहनत को हम कमतर नहीं करेंगे, ठीक है। हमें दोनों चीज़ें साथ लेके चलनी है, हमें फिजिकल का भी, आपके जो रिटर्न वगैरह फिजिकल का एग्जाम हो वो भी देखना है, साथ साथ ही रिटर्न का भी देखना है, तो दोनों चीज़ों को हम साथ लेके चलेंगे, बैलेंस बना के चलेंगे। इतना भरोसा मुझ पर कर लीजिए कि आपके ऊपर बर्डन नहीं आने दूंगा। मतलब अगर आप फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं, थक जा रहे हैं, थकान हो रही है, तो कुछ ऐसा काम नहीं करूंगा जिससे कि आप लोगों के ऊपर बर्डन आए। मैं ये चाहता हूँ इस दौरान हम लोगों का टच बना रहे एग्जाम के रिगार्डिंग, हम लोग टच में रहें, हम लोगों की चीज़ें ना छूटें, और हम लोगों का जो टच है जब फिजिकल हो जाएगा उसके बाद हम उसको और भी क्या कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आज आपका जो चैप्टर है परीक्षावाणी का, चैप्टर नंबर फाइव निकाल लीजिए, ठीक है, चैप्टर नंबर फिफ्थ निकाल लीजिए। बहुत डिमांडिंग चैप्टर है और इसको बोलते हैं उत्तराखंड नदी तंत्र, झीलें, ग्लेशियर, कुंड व प्रपात। यानी उत्तराखंड की जियोग्राफी के अंदर ही चीज़ें आएंगी, नदी तंत्र, झील, ग्लेशियर, कुंड और प्रपात। अब देखिए एक चीज़ साथ साथ ही मैंने कहा था परीक्षावाणी को छेड़ना मत, मेरे साथ साथ ही चलना और इसको बहुत ज़्यादा एडवांस या आगे लेने की कोशिश मत करना, ठीक। दूसरी चीज़ मैं आपको और एक और चीज़ स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, जैसे कई बच्चों ने कहा सर नदी तंत्र पढ़ा दीजिए, नदी तंत्र सेपरेट वीडियो बना दीजिए। वो जब बनाऊंगा तब बनाऊंगा, जब उसकी बारी आएगी तब आएगी। वो जिला सीरीज अगर आपने पढ़ी है, मान के चलिए आपका क्वेश्चन उससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है। अधिकांश चांस है, 99% चांस है कि जिला सीरीज अगर आपने तैयार की है तो नदी तंत्र से क्वेश्चन आपका वहीं से बनेगा, उससे बाहर नहीं बनेगा। फिर उससे बाहर बन जाता है तो मैं हमेशा कहता हूँ फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। मैं अलग से अगर नदी तंत्र पढ़ाऊँ तब भी वही बात रहेगी। देखिए अधिकांश नदियां दक्षिण या दक्षिण पूर्व दिशा की ओर बहती हैं। इसका क्या मतलब हुआ आप लोग जानते हैं। मैप क्या है, मतलब ये जो आपका ईस्ट, नॉर्थ, वेस्ट, साउथ, तो दक्षिण की ओर, यानी अधिकांश, क्योंकि हिमालयी इलाका है राज्य, तो अधिकांश नदियां इस प्रकार से आएंगी, इस प्रकार से बहती हैं, यानी ये, ये जो डायरेक्शन होगी इस प्रकार से होगी। कहने का मतलब दक्षिण की ओर, यानी जो अधिकांश ये साउथ डायरेक्शन है ना, ये इधर को मुंह है, साउथ और ईस्ट, इस प्रकार से राज्य की अधिकांश नदियां बहती हैं, ये बता रहा है। अब देखिए इसने गंगा नदी तंत्र और यमुना नदी तंत्र यहाँ पर क्या बता रहा है, महत्वपूर्ण नदी तंत्र है, लेकिन हम तो वो जानते ही हैं। ये जो बॉक्स में इसने दिया है गंगा नदी तंत्र और यमुना नदी तंत्र, आप लोगों को एक काम करना है, इस बॉक्स के आधार पे आप लोग यहाँ से इसकी सहायक नदियां पढ़ लेना। यानी सहायक यानी कौन सी होती हैं, जो मुख्य नदी पे आके मिलके मुख्य नदी के पानी को बढ़ा देती हैं, वही उसकी सहायक नदियां होती हैं। जैसे कोई मेन रिवर है, सपोज ये गंगा नदी है, इस प्रकार से इसकी अलग अलग शाखाएं होंगी, यानी छोटी छोटी नदियां आके इस पे मिल रही होंगी, तो ये मेन नदी है और ये मेन नदी पे अपना जल छोड़ दे रही, तो ये मुख्य नदी होगी ये वाली, ठीक है, ये वाली। और ये जो है ये सहायक नदियों का काम करती हैं। तो ये क्या कह रहा है कि आपको जो जनरली यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ये कौन सी नदी की सहायक नदी, एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है, नदी का नाम लिखा होगा और पूछेगा ये किस नदी की सहायक नदी है, तो वहां आपको बेहोश नहीं होकर आना है, घर पे ही तैयार करना। अब देखो यमुना नदी तंत्र, इसके अंदर बता रहा ऋषि गंगा, हनुमान गंगा, कृष्णगाड़, भद्रीगाड़, कमलगाड़, टोंस, गिरी, आसन और आदि। यानी इसमें यमुना नदी की जो मुख्य सहायक नदियां हैं जैसे यमुना की, ठीक है, तो आपको बच्चों यमुना की सहायक नदियां कहाँ से निकलती है, यमुनोत्री ग्लेशियर से उत्तरकाशी में। और इसके जो सहायक नदियां हैं वो कौन कौन सी ध्यान रखनी है। एक तो जो सबसे बड़ी सबसे फेमस नदी इसकी सहायक वो है टोंस नदी। कौन सी है? टोंस। इसके अलावा इसकी जो सहायक नदी है, दूसरा आपको फेमस नाम आसन रखना है। यानी ये बहुत फेमस नदियां हैं जो इसकी सहायक हैं उत्तराखंड के अंदर, ठीक है, बाहर की बात नहीं कर रहे हैं। लेकिन जो छोटी मोटी नदियां हैं जैसे ऋषि गंगा, हनुमान गंगा, कृष्णगाड़, भद्रीगाड़, कमलगाड़ और गिरी, ये है। तो आपको यमुना की कैसे रखनी है, देखो तीन नदियां ऐसी हैं जो गंगा वाली हैं। कौन कौन सी? दो नदियां, ऋषि गंगा और हनुमान गंगा। ऋषि गंगा प्लस हनुमान गंगा, इसको एक साथ देखना है, ठीक है, हनुमान गंगा। और चार तीन नदियां ऐसी हैं जिसके पीछे गाड़ लगा है, यानी कमलगाड़, भद्रीगाड़ और कृष्णागाड़। क्या क्या हैं? कृष्णागाड़, कमलगाड़ और भद्रीगाड़, ठीक है, भद्रीगाड़ ये हैं। और एक लास्ट नदी है जो, जो इसकी सहायक नदी है उसका नाम है गिरी नदी। क्या लिखा है इसने? गिरी नदी। अब बताइए, अब आपको इसको जो आता है बेसिकली क्वेश्चन आपको ये बताना चाहिए, टोंस और आसन नदी है इसकी फेमस सहायक, और ऋषि गंगा और हनुमान गंगा। ये जो कृष्णगाड़, कमलगाड़, भद्रीगाड़ और गिरी है ये बहुत ज़्यादा फेमस नदियाँ नहीं है, छोटी छोटी नदियाँ होंगी जो उस पर आके मिल रही हैं। तो अब आती है बात एग्जामिनर कैसे पूछेगा, क्या पूछेगा। मैं तो आपको यही सलाह दूंगा कि आप लोगों को ये चीज़ें पता होनी चाहिए। यानी आप लोग जैसे ये बॉक्स ही दिया है ना, ये इनफ है। आज अगर आप ये बॉक्स को ही पढ़ जाएंगे, आज के दिन अगर ये बॉक्स वाली ही क्लास होती तो भी इनफ है, क्योंकि ये बहुत आपको संयम के साथ, बहुत धैर्य के साथ इस क्लास को देखना है। क्योंकि ये जो सहायक नदी, अब मैं इसको समझा नहीं रहा हूं क्योंकि मैंने पढ़ाई हुई है आपको ये चीज़ है। यमुना की सहायक नदी इनमें से कौन सी है, एक क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, इनमें से कौन सी एक यमुना की सहायक है। या दूसरा क्वेश्चन रिवर्स गियर में पूछेगा कि कमलगाड़ किस नदी की सहायक है, भद्रीगाड़ किस नदी की सहायक है, कृष्णागाड़ किस नदी की सहायक है, गिरी किस नदी की है, ऋषि गंगा या हनुमान गंगा। तो आपको सिर्फ यमुना लिख के चार पांच पॉइंट लिख देना है और कुछ नहीं बनाना है क्वेश्चन। क्यों लिखने में लगे रहोगे, यमुना इसकी सहायक है, इसकी भी ये सहायक है, इसको भी लिखोगे, ये भी लिखोगे, इससे अच्छा यमुना लिखो, चार पांच नदियों के नाम इसी तरीके से लिख लोगे, यमुना की सहायक नदियां हो जाएंगी। दूसरा आता है यहाँ पे गंगा नदी तंत्र, यानी गंगा और उसकी सहायक नदियां। अब देखिए कई चीजें तो आपको ऑलरेडी आती होंगी, यानी ऑलरेडी आने का मतलब जैसे इसने दिया है भागीरथी नदी, आप लोग सभी जानते हैं देवप्रयाग में आके अलकनंदा से मिलती है, तो भागीरथी स्वाभाविक सी बात है कि किसकी सहायक नदी होगी, गंगा की। अब भागीरथी किससे आके मिल रही है, अलकनंदा से।
अलकनंदा कहाँ पर? देवप्रयाग में, ठीक है। इन दोनों का मिलन कहाँ होता है? देवप्रयाग में होता है। तो आपको ये पता है दोनों फिर क्या कहलाते हैं? गंगा नदी कहलाते हैं। दोनों इसकी क्या होंगी? सहायक नदी होंगी। इसके अलावा नयार, सौंग, चंद्रभागा, रतमऊ, सोलानी, बाण गंगा आदि इसकी क्या है? सहायक नदियां। यानी गंगा नदी तंत्र की जो है अपने आप में सहायक नदियां कौन कौन सी होंगी? भागीरथी और अलकनंदा के साथ साथ जो इसमें नदियां आती हैं वो आती हैं नयार, सौंग और चंद्रभागा। एक नयार नदी मैंने पढ़ाया था आपको, नयार, सोंग, चंद्रभागा, चंद्रभागा, ठीक है। इसके अलावा जो एक आध नदी के नाम इसमें देख रहे हैं वो क्या दिख रहे हैं आपका? आपका रतमऊ और सोलानी और बाण गंगा। रतमऊ, सोलानी, रतमऊ प्लस सोलानी, सोलामी, रतमऊ प्लस क्या दे रहे हैं दूसरा सोलानी और बाण गंगा, सोलानी प्लस बाण गंगा, ठीक है। देखिए अब जैसे आप जनरल किसी एग्जाम में जाते हैं तो लास्ट वाली लाइन है उससे क्वेश्चन पूछने के चांसेस सबसे कम रहेंगे, इससे क्वेश्चन आएगा ये बहुत कम है, इन वाली लाइन से क्वेश्चन आएगा बहुत कम है, इसी से क्वेश्चन आता है जो सबको पता है, ठीक है। तो हम लोग ये सोचते हैं कि नदी तंत्र नदी तंत्र पढ़ के जाएं, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, क्या जो क्वेश्चन पूछ देगा, इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग की डिमांड रहेगी सेपरेट, अगर आप लोग नदी तंत्र से क्वेश्चन पूछ पढ़ना चाहेंगे मैं आपको विथ मैप समझा दूंगा, लेकिन मुझे नहीं लगता बच्चों आपके अंदर इतनी मैच्योरिटी आ चुकी होगी जिला सीरीज वगैरह पढ़ने के बाद कि अलग से इसको पढ़ाना हमारा समय का बर्बाद होगा, ठीक है। तो ये तो परीक्षा वाणी का हिस्सा है इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ। तो आप लोगों को क्या करना है, गंगा की सहायक नदी भागीरथी अलकनंदा सबको पता है, नयार और सोंग पता है, ये चंद्रभागा, रतमऊ, सोलानी और बाणगंगा, कहीं भी आपको इस नदियों की तरह जो है यहाँ और इस दोनों को सेपरेट करोगे तो आपको ये पता चल जाएगा ये तो किनकी है, यमुना और गंगा की। अब देखिए भागीरथी नदी तंत्र जो कि उत्तरकाशी से होकर आती है गंगोत्री हिमनद से, तो गंगा की उपतंत्र है यानी भागीरथी, इसकी सहायक नदी हमेशा क्वेश्चन में पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। कौन कौन सा है इसकी सहायक नदी? देखिए रुद्रगंगा, मिलन गंगा, केदार गंगा, जहानवी या जाड़ गंगा, सिया गंगा, भिलंगना आदि। ये मोस्ट इंपोर्टेंट मैं आपसे कहूंगा। यमुना गंगा तो बहुत कम चांसेस है कि यमुना और गंगा की सहायक नदियां वो पूछे, लेकिन भागीरथी और अलकनंदा की सहायक नदियां पूछने का हमेशा से रिकॉर्ड रहा है। तो आप लोगों को भागीरथी मैं हमेशा सजेस्ट करूंगा कि भागीरथी की सहायक नदियां आपको पढ़नी होंगी, ठीक है। देखिए क्या दे रहा है, भागीरथी की सहायक नदियां, भागीरथी की, इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। देखिए भागीरथी की सहायक नदियां जो हैं कौन कौन सी हैं, रुद्रगंगा, मिलन गंगा और केदार गंगा, ये साथ लिखिए, रुद्रगंगा, मिलन गंगा या मिलन गंगा, मिलन गंगा प्लस केदार गंगा, ठीक है, ये साथ आपको लिखना है। अब ये मैप में चाहो तो उसको सर्च कर लेना, गूगल मैप करना। इसके बाद जो मोस्ट इंपोर्टेंट है ये हमेशा आता है, जहानवी या जाड़ गंगा, सिया गंगा और भिलंगना। जहानवी या इसी को क्या बोलते हैं, जाड़ गंगा, ठीक है, जाह्नवी या जाड़ गंगा इसी को बोलते हैं। साथ ही साथ कौन सी है? सिया गंगा और भिलंगना, सिया गंगा प्लस भिलंगना, ये किसकी सहायक नदियां अपने आप में? भागीरथी की सहायक नदियां हैं। और अंत लाइन में इसने क्या दे रखा है, इतना ही दिया। देखिए अब भागीरथी की सहायक नदियां पढ़ने की बारी आई तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आपको मतलब रिकमेंड करूंगा कि भागीरथी की आपको बाय हार्ट याद होनी चाहिए। रुद्रगंगा, मिलन गंगा, केदार गंगा, जाह्नवी या जाड़ गंगा, सिया गंगा या भिलंगना। अब देखिए ये भिलंगना नदी से भी मिलती है, ये बहुत फेमस है, किसकी सहायक है, ये खतलिंग ग्लेशियर टिहरी से होकर निकलती है। तो आप अभी ये मत सोचिए कौन सा नगर या छोटा मोटा शहर इन नदियों के किनारे बसा है, किस जगह पे मिलती है, ये क्लास नहीं, ये क्लास सिर्फ ये परीक्षावाणी चल रही है और इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि ये नदी किसकी सहायक है। जैसे आपने यमुना देखा, गंगा देखा, उसके बाद भागीरथी में आपको सजेस्ट करूंगा, ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि भागीरथी से क्वेश्चन पूछे। इसके बाद इसी की एक उप मतलब शाखा है गंगा की, अलकनंदा, अलकनंदा, ठीक है। अलकनंदा की सहायक नदियों के बारे में देखिए क्या क्या दे रहा है। ये है आपकी पश्चिमी धौली गंगा, बालखिल्य, विरही गंगा, पाताल गंगा, गरुड़ गंगा, नंदाकिनी, पिंडर, मंदाकिनी। अब सबसे पहले तो आप एक काम कीजिए, ये इसकी सहायक नदियों में तीन तो जहां आपके कौन से हैं ये मतलब प्रयाग हैं वो वाले लिख लीजिए। कौन से? एक तो पिंडारी लिख लीजिए ताकि आपको पिंडारी और इसका पिंडर नदी, ठीक है, पिंडारी ग्लेशियर है, पिंडर नदी जो भी आप कहते हो, पिंडर लिख लीजिए। दूसरा जो मंदाकिनी है, रुद्रप्रयाग वाली मंदाकिनी, ठीक है। और तीसरी आपकी जो दिखती है वो कौन सी दिखती है? पूर्वी धौली गंगा या पश्चिमी, कौन सी होगी? पश्चिमी धौली गंगा होगी, ठीक है। इसके बाद इसकी कौन सी लिखोगे आप लोग साथ साथ, पश्चिमी धौली गंगा, बालखिल्य, यानी आपने लिख दिया एक तीन नदियों के नाम तो आपको लिखने हैं इस प्रकार से, नंदाकिनी, पिंडर और मंदाकिनी। एक नंदाकिनी लिख लीजिए, नंदप्रयाग वाली, नंदाकिनी। इससे आपको क्या फायदा होगा? अलकनंदा और पिंडारी का जो मतलब मिलन होता है, ठीक है, कहां पर होता है? कर्णप्रयाग में, यानी आपको ये प्रयाग याद हो जाएंगे। ये कहां पे मिलेंगे? कर्णप्रयाग, ठीक है। दूसरा, अलकनंदा के साथ जो मंदाकिनी मिलती है वो कहां मिलती है? रुद्रप्रयाग। आपका ये प्रयाग भी पता चल जाएंगे, ठीक है, रुद्रप्रयाग। और तीसरा, अलकनंदा के साथ जो नंदाकिनी मिलती है वो कहां मिलती है? नंदप्रयाग में, नंदप्रयाग, ठीक। तीन तो ये प्रयाग की वजह से आपको क्या पता चल गया ये किसकी सहायक नदियां हैं, ठीक है। इसके अलावा जो पश्चिमी धौली गंगा या विष्णु गंगा भी जिसको आप लोग बोलते हैं, बालखिल्य, विरही गंगा, ठीक है। देख लीजिए क्या क्या होगा। इसके अलावा एक यहां लिख देता हूं मैं, पश्चिमी धौली गंगा, धौली गंगा, बालखिल्य, बालखिल्या विरही गंगा, ठीक है, बालखिल्या, बालखिल्या नदी भी किसकी सहायक नदी है? अलकनंदा की सहायक नदी है। इसके अलावा विरही गंगा, पाताल गंगा, गरुड़ गंगा, विरही गंगा, पाताल गंगा और गरुड़ गंगा, ये सब के सब बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हैं। अलकनंदा और भागीरथी की सहायक नदी आपको क्या करके जाना है, देख के जाना है। नंदाकिनी, पिंडर, मंदाकिनी मैंने आपको बता दिया। कंचन गंगा, सीर गंगा, कवन गंगा, अमृत गंगा, सोनधारा आदि, यानी ये छोटी मोटी सहायक नदियां जो हैं ये अलकनंदा में आके अपने अलकनंदा के पानी के स्तर को बढ़ाती हैं, उससे जाके मिलती हैं। तो अलकनंदा के साथ या भागीरथी के साथ मैं नहीं चाहूंगा आप किसी प्रकार का डिस्काउंट रखो नदियों के मिलन में, तो आपको ये पता होनी चाहिए क्योंकि परीक्षावाणी की क्लास है तो वैसे ही पढ़ाया जाएगा जैसा इसमें दिया है, ठीक है। देखिए क्या क्या रखना आपको, कहां तक पहुंच गए हम लोग, गरुड़ गंगा। इसके अलावा जो इसकी सहायक नदी है कौन सी है, कंचन गंगा, सीर गंगा और कवन गंगा। कंचन गंगा, क्षीर गंगा, कवन गंगा। बाकी अगर आपको गंगा और यमुना के पढ़ने में मत लगे ना, उसके चांसेस बहुत कम है कि वो पेपर में आएगा, ठीक है। इसके साथ साथ ही इसने दिया है अमृत गंगा, सोनधारा आदि, अमृत गंगा और सोनधारा आदि, सोन धारा, ये आपकी क्या होगी इसकी, ये तो आप लोगों ने सभी पढ़ लिया होगा। आप लोग क्या करना, इसी प्रकार से अलकनंदा की सहायक नदियों के नाम लिख लेना और क्वेश्चन यहाँ पे यही पूछने की संभावना कि इसमें से कौन सी अलकनंदा की सहायक नदी है, ठीक है। बाकी पश्चिमी और पूर्वी नयार किसकी है, गंगा पे ही जाके मिलती है। गंगा की उपनदी नयार की पश्चिमी नयार पूर्वी नयार पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद आता है आपका काली गंगा, यानी काली नदी जो है जिसको शारदा भी बोला जाता है, उसकी सहायक नदियां कौन सी, यानी पेपर में जो क्वेश्चन पूछेगा वो क्या पूछेगा, काली नदी की सहायक नदियां कौन सी है, ठीक है। तो नेक्स्ट आपको लिखना है काली की। काली की देख लेते हैं कि कौन कौन सी सहायक नदियां अपने आप में है, ठीक है। देखो कुठी यांगटी, पूर्वी धौली गंगा, गौरी गंगा, सरयू, लोहावती, लधिया आदि। ये तो बहुत सिंपल है, तो लगभग मुझे लगता है कि सभी को बच्चों को पता होगा, इतने टाइम से तैयारी कर रहे हो। काली नदी की सहायक नदियां, ठीक है। एक तो पूर्वी धौली गंगा, पश्चिमी नहीं है, ठीक है, पूर्वी धौली गंगा, एक तो क्या है पूर्वी धौली गंगा ही आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। इसके अलावा जो आता है आपका कुठी यांगटी, क्या लिखोगे, कुठी यांगटी, ये भी बहुत पेपर में पूछता है, कुठी यांगटी किसकी सहायक नदी ये पूछेगा, काली नदी, ठीक है। साथ ही साथ गौरी गंगा, सरयू, लोहावती, ये एक साथ लिखना, गौरी गंगा जहां ये जौलजीबी में मिलते हैं, ठीक है। ये काली और गोली का मिलन कहाँ होता है, जौलजीबी में, जौलजीबी में इनका मिलन होता है। साथ ही साथ सरयू जो कि कुमाऊं की बहुत ज्यादा क्या है, शुद्ध नदी माना जाता है सरयू को, साथ ही साथ लोहावती और लधिया, लोहावती प्लस लधिया, ये किसकी सहायक नदियां हैं सबके सब? काली की सहायक हैं। इतनी तो है काली की सहायक, खाली परेशान होते रहते हो कि सहायक नदियां याद नहीं हो रही, ये हो रही है, वो हो रही है, ठीक है। इसके बाद काली की उपतंत्र, उपतंत्र कुठियांगटी, इसकी जो है कुठियांगटी वगैरह की पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये मतलब रेयर केस है, पॉइंट वन परसेंट चांस है कुठियांगटी की सहायक नदियां पूछे। आप लोग ऊपर ऊपर ही हवा में देख के चले जाना इसको, जो कुछ समझ में नहीं आया तो कुठियांगटी मार देना, क्योंकि थुमका, निकुर्ट और संगचुन्ना इसकी हैं। इसके अलावा काली की उपतंत्र पूर्वी धौली गंगा की दे रहा है, सेलियांगटी, कं-, कंचुतित आदि। काली की उपतंत्र गोरी की दे रहा है, सुनकल्पा या रामल, रामलगाड़, मदाकानी, गोनखाड़ा आदि, और सरयू की दे रहा है। एक सरयू की देख लेना, गोमती, पूर्वी रामगंगा और पनार, ये देखना आपको सरयू की, ठीक है। सरयू की कौन कौन सी है? गोमती कहाँ पे मिलती है सरयू और गोमती? इनका मिलन होता है बागेश्वर में, ठीक है। इसके अलावा रामगंगा, रामगंगा कौन सी है? पूर्वी रामगंगा लिख लेना ब्रैकेट में, जो कि घाट के पास आके मिलती है, ठीक है, पिथौरागढ़ जिले में। और सरयू की तीसरी सहायक नदी पनार, ये तीन आप लोग देख जाना सरयू की। बाकी जो काली की उपतंत्र की जो नदियां हैं ना, उनसे क्वेश्चन नहीं आएगा, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अब ये मत कह देना इस पेपर में आ गया सर आपने कहा था स्किप कर दिया, हमने नहीं देखा। आपको सिर्फ एक हाईलाइट सेंस के आधार पर वहां पे पेपर में क्वेश्चन आएगा। अगर इससे क्वेश्चन आ भी गया तो आप लोग बना लेंगे, क्योंकि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो फिर तीन नदियों के नाम है, क्योंकि काली की अगर सहायक नदियां पता है ना आपको, काली की तो पता ही है आपको, ये कुठियांगटी है, गौरी गंगा है, या ये सॉरी तो बता दिया मैंने, ये तो इनके नाम पता है, तो कुछ समझ में नहीं आए तो इन्हीं की सहायक नदी होंगी, ये छोड़ देना, ठीक है। अब देखिए एक जो क्वेश्चन मुझे लगता है व्यक्तिगत तौर पे कभी ना कभी पेपर में आपके देखने को मिल सकता है, बच्चे इसमें ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन मैं कहूंगा कि आप लोग इस बार देख के जाना। देखिए मैंने जब आपको हिमालय की श्रेणियां पढ़ाई थी, सबसे ऊंची श्रेणियां क्या बताया था? महान या बृहद हिमालय, उसके नीचे लघु या मध्य हिमालय, उसके बाद शिवालिक हिमालय, फिर तराई भाबर के जो भी इलाके बताए थे मैंने ये बताए, ठीक है। इनका जो हमने कैटेगराइज किया गया है, इनका कब ये पर्वत बने, इनकी हाइट क्या है, या यहाँ पे वो जो भी है, इस प्रकार से हमने इनका क्या क्या कैटेगराइज किया गया है कि ये हिमालय की कौन सी श्रेणी है। अब क्वेश्चन ये पूछ सकता है कभी न कभी, इनमें से कौन सी नदी एक महान हिमालय से निकलती है, इनमें से कौन सी नदी लघु हिमालय से निकलती है, या शिवालिक से निकलने वाली इनमें से कौन सी नदियां। देखिए सिंपल सी बात है, जो नदियां आपका हिमालयी क्षेत्र से निकलती हैं, इसका मतलब महान हिमालय वाले भाग में वो बहुत ऊंचाई वाले भागों से निकलेंगी, ग्लेशियर वहां बेसिकली होंगे। तो समझ जाना जैसे गंगोत्री, यमुनोत्री और इसके अलावा आपका पिंडारी, ये सब कहाँ से निकल रहे हैं? अलकनंदा महान हिमालय के हिस्सों से निकल रहे हैं, जहाँ बर्फ वाले इलाके यानी अपने ग्लेशियर वाले इलाके। तो आपका क्या क्या पता होना चाहिए? भागीरथी, अलकनंदा, नंदाकिनी, पिंडर, मंदाकिनी, भिलंगना, काली, पूर्वी रामगंगा, यमुना, टोंस आदि नदियां महान हिमालय। महान हिमालय जो कि सबसे ऊंचा हिमालय हिमालय का, यहां से निकलने वाली नदियों के नाम अगर आपको पता करने हैं तो आप सीधे सीधे कॉमन सेंस से वहां ये लगाना कि सबसे ऊंचाई वाले भागों से जो नदियां निकलेंगी वो महान हिमालय से, यानी ऐसी नदियां बेसिकली जो अपने आप में कहां से निकलती है, ग्लेशियरी भाग से निकलती है, ग्लेशियर वाले से, ठीक है, पर्वतों की ऊंची ऊंची चोटियों से निकलती हैं। तो जितने भी फेमस नदियां हैं उत्तराखंड की जो आपने बेसिकली सुनी है वो सब महान हिमालय की होंगी। जैसे भागीरथी है, अलकनंदा है, इसके अलावा अपने आप में कौन सी होगी, पूर्वी रामगंगा का हिस्सा हो गया, पश्चिमी नहीं है पूर्वी रामगंगा का नाम ध्यान से सुनना, खतलिंग है, काली है, ये कहाँ से निकलते हैं, हिमालय के इलाकों से, यानी महान हिमालय। तो आपको इसके क्या करने हैं, नाम लिखने हैं। देखिए महान हिमालय की, महान हिमालय की नदी आपको पता होनी चाहिए। क्या क्या लिखोगे, पहला लिख लो भागीरथी नदी, दूसरा अलकनंदा नदी, तीसरा नंदाकिनी नदी, चौथा पिंडर नदी, पांचवा मंदाकिनी नदी, छठा भिलंगना नदी, सातवां काली नदी, आठवां पूर्वी रामगंगा यानी ईस्टर्न रामगंगा लिख दिया मैंने, पूर्वी रामगंगा, ठीक है। नेक्स्ट यमुना नदी, अगला टोंस नदी, यानी ये इतनी नदियां जो है बेसिकली उत्तराखंड में महान हिमालय की। अब देखो भागीरथी कहाँ से निकलती है, आपने अपने आप में आप सब जानते हो, गंगोत्री का जो इलाका है पूरा महान हिमालय। अलकनंदा आप लोग जानते हैं कहाँ से निकलती है, सतोपंथ ताल यानी महान हिमालय का हिस्सा वो है। अपने आप में नंदाकिनी आपको पता है, पिंडारी, पिंडारी ग्लेशियर से निकलती है, मंदाकिनी आपको पता है। इसके अलावा कौन सी है मंदाकिनी, काली, काली से पहले कौन सी लिखी मैंने, बी से कुछ लिखा होगा, ठीक है। यानी आपको सबके सब क्या देखने हैं, ध्यान में रखने हैं। पिंडारी, वहां भिलंगना, भिलंगना कहाँ से निकलती है, खतलिंग ग्लेशियर टिहरी से निकलती है। इसके अलावा पूर्वी रामगंगा आपको पता है मिलम वगैरह के इलाकों से कहीं से निकलती है। यमुना आपको पता है यमुनोत्री से, टोंस पता है। तो ये आपका ध्यान रखने वाली बात है, ये सब के सब नदियां महान हिमालय के हिस्से हैं। तो अगर आपको पेपर में समझ नहीं आएगा, आप समझना कि फेमस नदियां कौन सी, सब महान हिमालय का हिस्सा है, ठीक है। कहाँ से निकलती हैं ये पता कर लो। इसको अगर आपको ध्यान में रखना है, महान हिमालय से निकलने वाली नदियां कहाँ कौन सी हैं, तो ये पता करना है निकलती कहाँ से है। आपको पता चल जाएगा कि सब ऊंचाई वाले भागों में स्थित है, पर्वतीय इलाकों में, बड़े बड़े पहाड़ों में स्थित है, तो ये वहीं से आपको पता चल जाएगा। दूसरा आता है महान के बाद मध्य या लघु हिमालय, यानी इससे कम ऊंचाई वाले। अब आपको पता चल जाएगा वो बहुत फेमस नदियां नहीं होंगी जो मध्य या लघु हिमालय से निकलती, फेमस होंगी लेकिन उस सेंस में नहीं होंगी कि जितना उसकी मतलब वैल्यू है। जैसे देखो पश्चिमी रामगंगा पता है आपको, ये कहीं पौड़ी के आसपास से निकलती है, जो दूधाधोली पर्वत श्रेणी के आसपास से, छोटे छोटे पर्वत होंगे, यानी इनकी ऊंचाई कम होगी। इसके अलावा नयार उसी के आसपास से निकलती है, खोह वहीं से निकलती है, सरयू सरमूल से निकलती है, को गोमती वगैरह, इसके अलावा कोसी, गौला, पनार, लधिया आदि नदियां मध्य हिमालय से निकलती है, जो छोटी छोटी नदियां हैं, ठीक है, उतनी बड़ी नहीं होंगी जितनी, यानी ये आप याद रखना ये मुख्य नदियां हैं, ये बड़ी नदियां हैं, तो वो महान हिमालय की होंगी। और जो बेसिकली छोटी नदियां हैं, सामान्यतः आप लोग देखना है कहीं ना कहीं बड़ी नदी में मिल रही होंगी। ध्यान से समझना इसको, एक और तरीका है इसको समझने का, सेंस के आधार पर बनाना है। तो याद रखना कि अगर बड़ी नदी में छोटी नदी मिल रही है तो पक्का कहीं ना कहीं महान हिमालय से छोटी जगह से निकल रही होगी। जैसे सरयू, सरयू काली में मिल जाती है, तो काली ऑलरेडी कहाँ से निकल रही है, महान हिमालय से, सरयू उसमें मिल रही है। इसी प्रकार से और देखिए आप लोग ये जो नयार वगैरह हैं या इसके अलावा पश्चिमी रामगंगा है, ये किससे मिल रही है, आपको इस आधार पर ध्यान रखना है। तो देखिए जो लघु या मध्य हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को ध्यान रखना आपको। कौन कौन सी होगी, वेस्टर्न रामगंगा यानी पश्चिमी रामगंगा लिखो, नयार नदी, दूसरा खोह नदी, अगला सरयू नदी, नेक्स्ट गोमती नदी, अगला कोसी नदी, नेक्स्ट गौला नदी, नेक्स्ट लधिया नदी, ठीक है। ये क्या है आपका मध्य हिमालय से निकलने वाली नदियां, ठीक है। ये ध्यान में रखना, ये पेपर में पूछने की बहुत ज़्यादा संभावना है, कौन सी लघु से कौन से मध्य से। और अंतिम आता है आपका शिवालिक या दून से निकलने वाली, जिनमें बेगुल, निहाल, सौंग, रिस्पना, नंधौर, भाकरा, ढेला, मालिन आदि नदियां बाह्य हिमालय, जो आपको शहरों के बीच बीचों बीच छोटी छोटी नदियां दिखती हैं ना, वो सब के सब कहाँ के होंगी, शिवालिक हिमालय की या दून हिमालय की। यानी बहुत मतलब उसमें अब तो पानी भी है नहीं है, बहुत तो नदियाँ सूख भी गई हैं। तो लास्ट आपको किसका लिखना है, जो सबसे नीचे यानी शिवालिक हिमालय से निकलने वाली, ठीक है, कहाँ से, शिवालिक, इससे निकलने वाली नदियों के नाम देखिए क्या क्या है, बेगुल प्लस निहाल प्लस सौंग नदी प्लस रिस्पना देहरादून में, ठीक है, नंधौर नदी, इसके नंधौर, इसके अलावा ढेला नदी, इसके अलावा माली नदी। ये अपने आप में कहाँ से निकलते हैं बच्चों, ये इस पूरा का पूरा हिस्सा है शिवालिक या दून हिमालय से, ठीक है। इतना ही आपको आज देखना है। आज की क्लास सिर्फ और सिर्फ परीक्षा वाणी के इस आधार पे आपको मैंने बताई कि आपको ये पता होना चाहिए कि जो नदियां निकल रही हैं इनकी सहायक नदियां कौन सी है और कौन सी नदी हिमालय के किस हिस्से से निकलती है, ठीक है। होपफुली आप लोग ये तैयार कर लोगे, पर ये मतलब इससे परेशान मत होना कि यार हमारा नदी तंत्र छूटा है, वो डिस्ट्रिक्ट सीरीज में मैंने कराया हुआ है, उससे आपका काम बन जाने वाला है, टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिए, थैंक यू।